आज से लगबख एक महिने पहले 24 अगस की सुभा इंटरनेशनल और खरेलू क्रिकेट से सन्यास की खुशना करके शिकर धवन ने सभी कुछों का दिया था लेकिन उन्होंने अचानक से सन्यास अखिर क्यों लिया इस वज़ा का खुलासा अभी तक नहीं हो पाया था फैंस उन्हें एक बार फिर नीली जर्सी में देखने के लिए बेताब थे लेकिन धवन के सन्यास ने उनकी उमीदों को भी तोड़ दिया सब यही जानना चाहते थे कि आखिर धवन ने सन्यास का फैसला आखिर किसके कहने पर लिया मगर अब लगभग एक महिने के बाद धवन के सन्यास लिने का प्रमुक कारण भी पता चल गया है और वह वज़ा भी स्टार बल्लेवाज शिकर धवन ने खुद ही बताई है बायहाद के इस बल्लेवाज ने अपने सन्यास का एलान शोशल मीडिया पर एक खास वीडियो शेयर करते हुए किया था जिसमें उन्होंने अपने करियर से जुड़ी यादों के इलावा काफी सारी सीज़ों का जिकर भी किया था इसके साथ धवन ने अपने करियर के दूसरे पड़ाप को शुरू करने की बात भी कही थी तमाम फैंस जानना चाहते थे कि धवन ने सन्यास का लेने का फैसला अखिर क्यों किया है शिकर धवन ने इसका कारण बताते हुए कहा कि भारते टीम में फिर से वाफसी करने के लिए उन्हें खरेलू क्रिकेट खिलना था लेकिन उनके पास अब प्रेड़ना नहीं बची थी इसी वज़ा से उन्होंने सन्यास लेना ही उचित समझा था धवन के सन्यास लेने से उनके फैंस को काफी दुक पहँचाता है वे फैंस के बीच गबर के नाम से जाने जाते हैं और उनका मजाखिया अंदाज सभी को काफी पसंद है इसके साथ धवन को मिस्टर ICC भी का चाता है और इसके पीछे की बज़ा भारते क्रिकेट फैंस बहुत ही अच्छे से जाते। शिकर धवन ने अपने अंतराष्टे करेयर के शुरुआत 2010 में अश्ट्रेडे के खिलाफ की थी। वहीं उन्होंने अपना आखरी मैच दिसंबर 2022 में बांगलादेश के खिलाफ खिला। 38 वर्षे इस खिलाडी ने 34 टेस्ट, 167 वंडे और 68 टी टॉन्टी आई मुकाब्रे खिले। इस दुरान उन्होंने 10,866 रनना है जिसमें 24 शतक और 55 अर्शतक की पारियां भी शाय मिले। धवन ने सन्यास तो ले लिया लेकिन फिर भी वह क्रिकेट से जादा दिन दूर नहीं रह पाए। बायात का ये तिकच पल्लेबास बरतमान में लिजन्स लिग क्रिकेट 2024 में खेल रहा है। टूर्नामेंट में वह गुजराज जाइंट्स का प्रतिनिधित भी कर रहे हैं और कप्तानी भी इसमें उनका बल्ला खूब जोरो शोरो से चल रहा है। शिखरदवन एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो टीम गेम को पहले प्रेफर करते थे। आपको याद होगा जब भारत को 360 रन अश्टेले के खिलाब बनाने थे। उनकाच में शिखरदवन की एक आतिशी धवाकेदार थुहादार पारी के देखने को मिली थी। उन्होंने पूरी तरह से विराट कोली और रोई शर्मा के लिए टेम सेट कर दिया। चैंपेंस टोफी 2013 में यही खिलाड़ी भारत के लिए मैन ओड़ टूर्नमेंट बना था। तरह तक की 2015 और 2017 के ICC World Cup और चैंपेंस टोफी में भी दवन कबला खूब चला था। 2019 में उटे हुए अंगोटे से यह खिलाड़ी भारत के लिए खेला और शतक मारा। अब आप हमें बताइए कि क्या शिकरदवन ने सही समय पर सन्यास लिया था या अभी भी उनकी टीम में वापसी हो सकते हैं। हमें कमेंट शेक्षन में सरूर बताएं। इसी तरह की क्रिकेट से जुड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहिए क्रिकेट के सरी और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूमें। साथी नॉटिफिकेशन बेल सरूर रजाएं।